हेलो फ्रेंड्स, आप सभी के फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में बताएंगे कि अपने voter id card को स्मार्ट कार्ड में ऑर्डर कैसे करें। चाहे आपका पहले से वोटर आईडी बना हुआ हो या फिर आपने हाल ही फिलहाल में बनवाया हुआ, दोनों के लिए ये एप्लीकेबल है। तो आप इसको इजीली ऑर्डर कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो ऑर्डर कैसे किया जाता है सारा प्रोसेस आपको आज के इस वीडियो में मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर को ओपन करना है और सर्च करना है वोटर हेल्पलाइन और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे और ओपन वाले बटन पे क्लिक करना है और इसके कंडीशन को एग्री करेंगे, टिक करके नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, इंग्लिश या फिर हिंदी, और गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हम एप्लीकेशन के डैशबोर्ड में आ चुके हैं और यहाँ पे हमें बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि सबसे पहला ऑप्शन मिलता है वोटर रजिस्ट्रेशन का, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी हमें बहुत सारा ऑप्शन मिल गया है। तो सबसे नीचे वाला ऑप्शन मिलता है replacement of voter ID card form zero zero one, इस पर क्लिक करेंगे और लेट्स स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे कोई भी एक मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, उस पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी के थ्रू वेरीफाई करेंगे। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है do you already have voter ID number, क्या आपके पास voter id नंबर है? अगर है तो यस पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। तो मेरे पास है, यस पे क्लिक किए। अब नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे voter id नंबर को डालेंगे और फिफ्थ डिटेल पे क्लिक करेंगे तो उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे वोटर का पूरा डिटेल्स लोड हो चुका है। अब आगे बढ़ने के लिए नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे उस एड्रेस को इंटर करना है जहाँ पे अपने voter id को मंगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे पूरे अच्छे तरीके से एड्रेस को इंटर करना है ताकि वहाँ पे आपका voter id सही सलामत पहुँच सके, प्रॉपरली डालना है। दोस्तों एड्रेस डालते समय एक बात का ध्यान दीजिएगा कि हाउस नंबर है, जैसे कि यहाँ पे टाइप कर दिए नौ, तो इसमें अपने आप नौ टाइप हो जाएगा। ये ये एक ऊपर वाला इंग्लिश में है, नीचे वाला हिंदी में। जैसे कि जो नाम यहाँ ऊपर में लिखेंगे वही चीज़ हिंदी में ऑटोमेटिक हो जाएगा। अगर गलत लगे तो आप उसको एडिट करके सही कर लीजिएगा। तो सारे डिटेल्स को अच्छे तरीके से डालने के बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक रीज़न देना है कि किस वजह से आप दूसरा voter id order कर रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि हमारा voter id है ख़राब हो गया है या फिर गुम हो गया है या फिर जब बनवाए हैं तो मिला ही नहीं है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ लिख दीजिएगा। उसके नीचे जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। उसके नीचे मोबाइल तो वेरीफाई हो ही गया है, एक ईमेल आईडी इंटर कीजिएगा फिर डेट ऑफ बर्थ को इंटर करके नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन चूज करना है किस तरीके से अपने वोटर आईडी को रिसीव करना चाहते हैं। पहला ऑप्शन है I will collect voter ID from V R C C S C. तो अगर आप सी एस सी सेंटर या फिर वी आर सी के थ्रू रिसीव करना चाहते हैं तो पहले ऑप्शन को चूज करेंगे। दूसरा ऑप्शन है I will receive my voter ID by post. तो अगर आप पोस्ट के थ्रू रिसीव करना चाहते हैं जो कि घर पे ही आके दे देगा, उसके लिए दूसरा ऑप्शन को चूज करेंगे। और तीसरा ऑप्शन है I will collect voter ID from B L O. तो बी एल ओ के थ्रू लेना चाहते हैं तो तीसरा ऑप्शन को चूज कीजिएगा। तो दोस्तों तीनों में सबसे बेहतर ऑप्शन है बाई पोस्ट ही घर पे क्यों ना आ जाए, तो उसके लिए दूसरा वाले ऑप्शन को चूज करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेंट का नाम आ चुका है और फिर नीचे में सिंपली से प्लेस लिखेंगे जहाँ से भी आप वोटर आईडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं और डन वाले बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे पूरा डिटेल्स आ चुका है, सिंपली से आपको स्क्रॉल करके चेक करना है और नीचे में कंफर्म का एक बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करके कंफर्म करना है। Thank you, your application has been submitted successfully on date दो तीन दो हज़ार बाईस और एक रेफरेंस आईडी जनरेट हो गया है। इसका स्क्रीनशॉट करके रख लेंगे ताकि फ्यूचर में जब ज़रूरत पड़े तो इसको यूज कर सके और सिंपली से आपको ओके कर देना है। तो अप्लाई करने के बाद आप अपने वोटर आईडी को ट्रैक भी कर सकते हैं। तो ट्रैक करने के लिए नीचे में एक्सप्लोर का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपने रेफरेंस आईडी को डाल के और ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करेंगे। दोस्तों स्टेटस में देख सकते हैं कि हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब अगला स्टेप है बीएलओ अपॉइंटेड। तो बीएलओ इसको अपॉइंट करेंगे, फिर फील्ड वेरिफिकेशन करेंगे और उसके बाद इसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट करेंगे। तो अगर एक्सेप्ट हो जाता है तो घर पे उसके बाद इसको डिलीवर कर दिया जाएगा। बाई पोस्ट चूज किए होंगे तो बाई पोस्ट आ जाएगा। अगर रिजेक्ट होता है तो उसका भी रीज़न आ जाएगा कि किस लिए इसको रिजेक्ट किया जा रहा है, उसको सुधार के आप अगली बार भी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप खुद से अप्लाई कीजिए, आपको कहीं भी दिक्कत होता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसका रिप्लाई हम ज़रूर करेंगे। और इसी तरीके से किसी अगले टॉपिक के ऊपर पूरा डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसके ऊपर वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।